Good morning students. How are you all? I hope you all are safe. Myself Kashmira Parmar. Students आज हमारा सब्जेक्ट है हिंदी। हिंदी में आज हम सीखेंगे चैप्टर नंबर एट रेल का खेल। तो यहाँ पर देखिए, रेल का खेल में हम आप, आज हम ए की मात्रा सीखेंगे। ए ए की मात्रा, ओके? तो ए की मात्रा सीखेंगे। तो पहले हम देखेंगे कि ये एट चैप्टर में जो कविता दी है वो पढ़ेंगे। उससे पहले हम ये चित्र देखेंगे। देखिए यहाँ पर ये जो पिक्चर दिया है उसमें क्या है, यहाँ पर ये एक ट्रेन दी है, रेलगाड़ी है। और यहाँ पर ये बच्चे देखो कैसे खेल रहे हैं, लाइन में रेलगाड़ी बनाकर खेल रहे हैं, है ना। आप भी खेलते हो ना रेलगाड़ी, छुक छुक गाड़ी बनाकर खेलते हो तो बहुत मज़ा आता होगा, है ना, आता है ना। तो चलिए आज हम सीखेंगे, यहाँ कविता पढ़ते हैं। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं। खेले खेल रेल का खेल, खेले खेल रेल का खेल, रेल का खेल रेल का खेल। देव तुम सबसे पीछे आना, रेशमा रेखा तुम भी आना। तो देखो यहाँ पर ये बच्चे जो खेल रहे हैं, रेलगाड़ी का खेल खेल रहे हैं, तो उसमें एक बच्चे का नाम है देव और दो लड़कियां हैं, एक का नाम है रेखा और रेशमा। तो वो बच्चे बोल रहे हैं कि देव नाम का जो लड़का है वो पीछे आएगा और रेशमा और रेखा को भी खेलने के लिए बुला रहे हैं। एक दूजे के पीछे लग जाना, लाइन बनाना लाइन बनाना। तो बच्चे एक दूसरे के पीछे लाइन बनाकर आ जाना। सब मिलकर डिब्बे बन जाना, छुक छुक आगे ढेल। मतलब आप सब आकर पीछे डिब्बे बन जाना। फिर छुक छुक गाड़ी बनाएंगे ऐसा बोल रहे हैं। तो फिर देखो, खेल खेल रेल का खेल, रेल का खेल रेल का खेल। तो ऐसे ही बच्चों ये बच्चे हैं वो खेल रहे हैं और रेलगाड़ी का खेल खेल रहे हैं। तो आपने देखा यहाँ पर कितनी मज़ा कर रहे हैं बच्चे, खेल रहे हैं ट्रेन।
बनाकर खेल रहे हैं, है ना? तो चलिए अभी हम चैप्टर एट में ए की मात्रा सीखेंगे। तो देखो यहाँ पर ये कविता में जो वर्ड दिए हैं, यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं, यहाँ पर ए की मात्रा जो लाल अक्षर से लिखा है, यहाँ पर पूरे कविता में देखिए, यहाँ लाइन पर ये रेड कलर से जो लिखा है वो ए की मात्रा है है ना? ए की मात्रा, ए की मात्रा यहाँ पर लेटर के ऊपर लगाते हैं, ए की मात्रा। तो अभी हम एक्सरसाइज करेंगे चैप्टर एट की। तो अभी हम चैप्टर एट में एक्सरसाइज अभ्यास करेंगे। First word meaning word meaning करेंगे शब्दार्थ। तो यहाँ पर देखो खेल, तो खेल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? Game, G A M E, game. खेल को गेम कहते हैं। फिर पीछे, पीछे मतलब last, L A S T, last से पीछे कहते हैं। डेल, तो यहाँ पर पुश, पुश जो थोड़ा सा धक्का देना है, ज़्यादा नहीं, तो उसे P U S H, push मतलब डेल। नेक्स्ट रेल, रेल मतलब train, T R A I N, train. तो आप सब ट्रेन में तो बैठे ही हो, है ना? तो T R A I N, train मतलब रेल। फिर पंक्ति, तो पंक्ति को क्या कहते हैं? L I N E, line मतलब पंक्ति। नेक्स्ट एक दूजे એટલે એકબીજા સાથે, तो एक दूजे को कहते हैं each other, E A C H, each, O T H E R, other मतलब एक दूजे। फिर इंजन, जो ट्रेन होती है तो ट्रेन के आगे जो सबसे आगे जो ड्राइवर गाड़ी चलाता है वो डिब्बा जो होता है उसे इंजन कहते हैं। तो इंजन की स्पेलिंग है E N G I N E, engine मतलब इंजन। फिर नेक्स्ट डिब्बा, जो इंजन के पीछे जो डिब्बे होते हैं जिसमें पे हम बैठते हैं ट्रेन में जाते हैं तो, तो उसे कहते हैं C O A C H, coach मतलब डिब्बा। फिर सब, सब मतलब બધું હોય તેને all, A double L, all मतलब सब। ओके।
अभी ये एक्सरसाइज है रीड एंड अंडरस्टैंड जो हमने जूम के लेक्चर में मैंने आपको सिखाया था, है ना? तो यहाँ पर रीड एंड अंडरस्टैंड ए की मात्रा वाले वर्ड है जो यहाँ पर दिया है, क प्लस ए प्लस ला इक्वल केला, म प्लस ए प्लस वा इक्वल मेवा, प प्लस ह प्लस ए प्लस ली इक्वल पहेली। ऐसे ही म प्लस ए प्लस ला इक्वल मेला, स प्लस ए प्लस वा इक्वल सेवा, स प्लस ह प्लस ए प्लस ली इक्वल सहेली। तो देखा यहाँ पर मैंने आपको लेक्चर में भी दिखाया था कि कैसे क प्लस ए प्लस ला इक्वल केला वर्ड बनाना है ए की मात्रा वाले यहाँ पर। ओके, तो ऐसे ही आपको घर पे भी रीड करनी है और प्रैक्टिस करनी है, पढ़ना है। ओके, और ये एक्सरसाइज हम नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगे। Okay, thank you.